रामचंद्र रघुवीरा रामचंद्र रणधीरा।
हरे कृष्णा। रामायण से शिक्षाएं कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। रामायण एक ऐसा ग्रंथ है जिसे प्रभु श्री राम ने स्वयं जिया है और जो समस्त मनुष्य जाति के लिए एक प्रेरणा स्रोत है। परिवार में माता-पिता का पुत्र के साथ कैसा बर्ताव हो और पुत्र किस प्रकार आज्ञाकारी हो, पति-पत्नी का संबंध किस प्रकार का हो, भाई-भाई का प्रेम, शासक और जनता का मधुर प्रेम संबंध, संत महात्माओं का आदर, हनुमान जैसे भक्त का अपने स्वामी प्रभु श्री राम के प्रति सेवा भाव रामायण के सिवाय और कहीं नहीं मिलेगा। श्रीमान कमल लोचन प्रभु जी हमें बताएंगे कि किस प्रकार यदि मनुष्य जीवन में राम के आदर्श को अपनाकर जिएं तो राष्ट्र, घर, समाज और विश्व मर्यादित होकर सुखपूर्वक रह सकते हैं और विज्ञान के अस्त्रों पर भी संयम बरता जा सकता है। हमारे वक्ता श्रीमान कमल लोचन प्रभु जी मैसूर के मध्व ब्राह्मण परिवार से आते हैं और इन्होंने कलकत्ता के मरीन इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त की है। इंजीनियरिंग के अपने शिक्षण काल में ही वे श्रील प्रभुपाद की पुस्तकों और हरे कृष्णा भक्तों के संपर्क में आए और सन उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन कृष्ण भावनामृत के प्रचार हेतु समर्पित कर दिया। वर्तमान में प्रभु जी इस्कॉन मीरा रोड के अध्यक्ष हैं एवं वी आई एच ई में शिक्षक हैं। तो आइए समझने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार रामायण की शिक्षाओं को अपने जीवन में अपनाकर हम अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। धन्यवाद। हरे कृष्ण।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेष भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी।
हरे कृष्णा। रामनवमी के उपलक्ष्य में हम आप सबको स्वागत करते हैं Rama katha के श्रृंखला में। हमने पिछली बार रामायण के अवतरण के विषय में श्रवण करते हुए ये सीखा किस प्रकार राम वाल्मीकि पहले राम मंत्र को नारद से प्राप्त करके राम नाम को जप करते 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 सारे वेद का ज्ञान प्रकट हुआ। तो नारद जी ने विचार किया, इस वेद का ज्ञान को हर जगह पहुंचाना है तो रामायण की आवश्यकता है। वेद केवल कुछ ही लोगों के लिए है, अगर कोई वेद पढ़ता भी है तो समझना बहुत मुश्किल है। वेद की भाषा कठोर है, लेकिन वेद का जो ज्ञान है वो परिपूर्ण ज्ञान सभी जनों को प्रदान करने के लिए नारद ने ऐसा युक्ति सोचा, मैं जाके रामायण के अवतरण में वाल्मीकि को इस बात को समझाऊं, Rama katha को संक्षिप्त में दे दूं ताकि वाल्मीकि उसको विस्तार से लिख सके। नारद जी आए, वाल्मीकि को पूरा रामायण बता दिया। बालकांड का पहला सर्ग में पूरा रामायण नारद जी ने वाल्मीकि को सुनाया। उसके बाद हमने देखा वाल्मीकि तामसा नदी के तट में गए और सुंदर वातावरण जब दर्शन कर रहे थे उस समय एक क्रौंच पक्षी का मृत्यु हुआ, वध किया एक शिकारी ने। और दूसरा एक जो स्त्री क्रौंच पक्षी है, उनके जो प्रिय जो पति है उनका मृत्यु हुआ। इस शरीर को देख के बहुत शोकित हो। इस शोक में वाल्मीकि के मुख से एक श्लोक निकला। श्लोक को श्लोक अभी भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि वाल्मीकि के द्वारा वाल्मीकि के श्लोक या ये शोक से उत्पन्न हुआ ये शब्द है, इसको श्लोक कहा गया है। अभी वाल्मीकि स्वयं विचार करने लगे, ये जो श्लोक है, मा निषादा प्रतिष्ठां त्वामागमा शाश्वती समाः यत् क्रौञ्चमिथुनात् एकम अवधि काममोहितम, ये वाला श्लोक मेरे मुख से कैसे निकला, इसका अर्थ क्या है, उसके विचार कर रहे थे। पिछले बार हमने इस श्लोक के चार अर्थ सुनाए। पहला तो सीधा सीधा अर्थ था, जहां वाल्मीकि ने शाप दिया किसको, उस शिकारी को जिसने बाण मार के एक पक्षी को वध किया था कि तुम्हारा यश शाश्वत रूप तक तुमको नहीं मिलेगा। माम प्रतिष्ठाम आगमा शाश्वती समाहा। विचार करने लगे, एक पक्षी को मारा तो मैंने इस प्रकार का शाप कैसे दे दिया, क्या उचित है क्या इस प्रकार का शाप देना? उसके पास यश है कहाँ, उस शिकारी के पास यश जाने के लिए, यश खत्म होने के लिए, यश नहीं आने के लिए होना तो चाहिए।
तो तब उनको पूरा रामायण दिखाई पड़ा। ये रामायण का मूल श्लोक माना गया है। पिछली बार हमने आपको चर्चा में बताया था, ये श्लोक के चार अर्थ का एक सीधा अर्थ अभी हमने कहा। दूसरा, ये निषादा, ये माँ निषादा, ये भगवान रामचंद्र है। रामचंद्र ने क्या किया? ये क्रौंच कोई और नहीं है, रावण है, उसको वध किया। अवधीत क्यों वध किया? काम मोहितम, काम से मोहित होके सीता को अपहरण किया, उसकी वजह से ये क्रौंच पक्षी कोई और नहीं है, रावण उसको वध किया। तो वाल्मीकि ने देखा राम रावण को वध किया और मंदोदरी रो रही है। जिस प्रकार स्त्री क्रौंच पक्षी, वो पुरुष क्रौंच पक्षी मरा हुआ शरीर को देख के रो रही है, और ऐसे राम को यश जो है, प्रतिष्ठा जो है, आगमा शाश्वती समाहा, अनेकों काल तक रहेगा, जन्म जन्मांतर तक शाश्वत यश प्राप्त करेंगे भगवान रामचंद्र। इसके विषय में ये दूसरा अर्थ हुआ। तीसरा अर्थ इस श्लोक जो है रावण के संबंध में देखिए और एक लीला फिट होता है। क्या है वो? रावण ने काममोहितम, काम से मोहित होके सीता को अपहरण किया। सीता को राम से अलग करना वध करने की समान है, अवधीत। तो इस प्रकार ये क्रौंच रावण <clears throat> के संबंध में ये ये श्लोक भी आता है। क्या किया भगवान ने? आ? उस प्रकार के जो रावण है उसको कभी भी मागमा शाश्वती समाहा, क्योंकि उन्होंने सीता को राम से अलग किया, उसके वजह से उनका यश शाश्वत रूप के लिए नहीं रहेगा। उनका मृत्यु क्यों हुआ रावण का? इसी की वजह से तो हुआ, सीता को अपहरण करने की वजह से तो हुआ। काम ही उसको मार दिया, रावण को मार दिया। काम इतना खतरनाक चीज है। काम से हम सोचते हैं कि हमको, हम वो, हम काम को पूर्ण करने से हम आनंदित होंगे, सुखी हो जाएंगे, लेकिन नहीं, काम हमको मृत्यु का निमंत्रण देता है। हमारे मन में जो काम है ना, वो केवल मृत्यु के निमंत्रण ही समझ लीजिए। खैर, अभी चौथा चौथा अर्थ हम पिछली बार बहुत संक्षेप में कह दिए थे, अभी उसको थोड़ा सा विस्तार से समझने के लिए प्रयास करेंगे। ये जो श्लोक है ये वाल्मीकि के मुख से उत्पन्न हुआ श्लोक है। पूरा रामायण उसके अंदर है, रामायण का प्रत्येक प्रसंग उसके अंदर है, रामायण का बीज वाला श्लोक है, फिर भी ये हमारी कथा है। ये किसकी कथा है? मा निषादा प्रतिष्ठां त्वाम आगमा शाश्वती समाहा यत् क्रौंच मिथुनादेकम अवधीत काम मोहितम। ये क्रौंच कौन है? ये पक्षी है, लेकिन वास्तविकता हमारा मन है। ये किस प्रकार का पक्षी है क्रौंच? वो टेढ़ा चलने वाला। हमारा मन भी टेढ़ा चलता है।
कोई भी चीज़ देखो मैं कैसे भोगूं, मैं कैसे भोगूं, ऐसा विचार करता है। जैसे रावण जो है वो भोग का मूर्तिमान स्वरूप है। जैसे हमारे मन में प्रत्येक वस्तु को देखते भोगने का मन करता है, ये क्रौंच है हमारा, ये मन ही क्रौंच है। ये क्रौंच मन ने क्या किया, जैसे रावण क्रौंच ने सीता को बंदी बना दिया, उसी प्रकार ये जो मन जिसके अंदर अनेकों अनेकों कामना है, ये आत्मा नाम जो सीता है उसको बंधन बंधन में डाल दिया। तो राम क्या करेंगे? राम Rama katha के रूप में, भगवान रामचंद्र राम नाम के रूप में इस मन को वध करेंगे और क्या करेंगे, इस सीता आत्मा को छुड़ाएंगे। आत्मा को आनंद कभी प्राप्त होगा? भगवान इस आत्मा को यानी सीता को प्राप्त किया रामचंद्र ने, उसी प्रकार राम नाम से भगवान रामचंद्र हमको प्राप्त करके आगमा शाश्वती समाहा, शाश्वत जीवन प्रदान करके शाश्वत रूप में प्रतिष्ठा को प्राप्त करेंगे भगवान। भगवान की प्रतिष्ठा तो पहले से ही है, लेकिन ध्यान रखिएगा। ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातनः। भगवद्गीता में भगवान ने कहा प्रत्येक जीव मेरे अंश है। जब ये अंश भगवान को छोड़ के जाते हैं, भगवान सोचते हैं अरे रे मेरी प्रतिष्ठा को क्या होगा, मुझे छोड़ के कहीं और चले गए, इसलिए इस जीव को मैं कैसे लेके आऊं। केवल इसी के बारे में विचार करते हैं। इसलिए भगवान अनेकों अनेकों रूपों में आते हैं। इस भाव को लेके मैं किस प्रकार इस जीव को अपनाऊं। इसकी वजह से आगमा शाश्वती समाहा, प्रतिष्ठा जो है अनेकों काल तक रहेगा भगवान का, क्योंकि ये कार्य करते हैं। क्या कार्य करते हैं? बद्ध जीवों को वापस अपनाने के लिए आते हैं, आकर्षित करके अपना लेते हैं। कैसे? मन को वध करके। कैसे वध करेंगे बद्ध जीवों का मन को? राम नाम के द्वारा, Rama katha के द्वारा। इसलिए राम नाम जप करना चाहिए, Rama katha को श्रवण करना चाहिए, जिसके द्वारा हमारा क्रौंच मन है वो मर जाए, क्रौंच मन में जो आसक्ति है वो मर जाए और भगवान के प्रति आसक्ति उत्पन्न करते ये आत्मा को छूट दे दे। मन एव मनुष्याणाम कारणं बंध मोक्षयो विषयान बंधयान विषयान संगे मोक्षयान निर्विषयान मनः। अमृत बुद्ध में प्रश्न में ये बात कहा गया है। जब मन आसक्त रहता है भौतिक चीज़ों में, वो बंधन का कारण है आत्मा का। वही मन जब निर्विषयान मुक्त हो जाता है बंधन से, तब ये आत्मा का मुक्ति का कारण है। पूरा रामायण इस श्लोक में आ गया है। राम नाम एकमात्र चीज है, Rama katha एकमात्र चीज है, जिसके द्वारा हमारे मन में अनेकों अनेकों आसक्तियां हैं, उसको काट सकते हैं, उसको तोड़ सकते हैं। अभी वाल्मीकि ने श्लोक उच्चारण किया, विचार कर रहे थे, विचार कर रहे थे, मनी मन में सोच रहे थे मैंने क्या बोल दिया, क्या बोल दिया। उसी समय ब्रह्मा जी प्रकट होते हैं।
ब्रह्मा जी प्रकट होके वाल्मीकि को कहते हैं, वाल्मीकि तुम रामायण की रचना करो, जैसे नारद जी ने वर्णन किया उसी प्रकार तुम इस रामायण की रचना करो। तुमने जैसे इस श्लोक को उच्चारण किया, तुमने नहीं उच्चारण किया, साक्षात सरस्वती तुम्हारे मुख में प्रवेश की। पहले तो मेरे शिष्य आए नारद जी, नारद जी ने तुमको पूरा रामायण सुनाया और मेरी पत्नी सरस्वती तुम्हारे मुख में प्रवेश करके ये श्लोक को उच्चारण करवाया और रामायण का बीज श्लोक को भी तुम्हारे मुख से उच्चारण कराया। अभी मैं स्वयं आया हूँ, आके तुमको आशीर्वाद दे रहा हूँ, तुम रचना करो। जब तक सूर्य रहेगा, जब तक पहाड़े रहेंगे, तब तक रामायण रहेगा, और जब तक राम कथा चलती रहेगी, हे वाल्मीकि तुम्हारी कीर्ति भी संसार में प्रसिद्ध रहेगी। इस प्रकार ब्रह्मा जी आशीर्वाद देते हुए उन्होंने कहा, आप रामायण की रचना करो। धर्मात्मनो भगवतो लोके रामस्य धीमता वृत्तं कथया धीरस्य यथा ते नारदं श्रुतम। यथा ते नारदं श्रुतम, जैसे नारद जी ने कहा उसी प्रकार तुम भगवान रामचंद्र धर्मात्मनो, धर्म की आत्मा है भगवान रामचंद्र, उनके विषय में रचना करो। तब आ, वो सोचने लगी, अरे रे आपने तो कह दिया ये रामायण रचना करने के लिए, मैं कैसे रचना करूं, मुझे तो मल मालूम नहीं है। ये तो रा-, नारद जी ने संक्षिप्त में कह दिया, लेकिन इसको विस्तार से वर्णन करना ये असंभव है मेरे लिए। राम सीता के साथ क्या बोले, सीता राम को कैस का क्या बोली, कौन से रहस्य स्थान में बैठे थे, क्या क्या संवाद हुआ, मन में क्या सोच रहे थे, ये सब चीज़ें मुझे कैसे पता लगेगा। तब ब्रह्मा जी ने कहा, चिंता मत करो, रहस्यं च प्रकाशं च यद्वृत्तं तस्य धीमता, यदुत्तम यद यद वृत्तं तस्य धीमता। हे धीमता, हे बुद्धिमान वाल्मीकि, रहस्यं च प्रकाशं च, सारा रहस्य तुम्हारे हृदय में प्रकाशित हो जाएगा। रामस्य सह सौमित्रो राक्षसानां च सर्वशः। भगवान रामचंद्र सौमित्र लक्ष्मण और राक्षसों के साथ कैसे वध किया, क्या हुआ, पूरा तुम्हारे हृदय में दिखाई पड़ेगा। वैदेह्या च एव एतत् वृत्तं प्रकाशं यदि वा रहः, यदि वा रहः, अगर कोई रहस्य भी, रहस्य संवाद भी कहीं कुछ हुआ रहेगा, सब कुछ तुमको दिखाई पड़ेगा। तच्चत् आपि अविदितं सर्वं विदितं ते अभिभाषितः। हे, जो भी संवाद हुआ उन दोनों के बीच में, सब कुछ तुमको दिखाई पड़ेगा।
इसलिए राम कथा का वर्णन करो, तुमको दिखाई पड़ेगा करके कहे। तब क्या हुआ, जैसे ब्रह्मा जी इस प्रकार आशीर्वाद दे के निकल पड़े, तब समाक्षरैर् चतुर्भिश्च पादै गीतो महर्षिणा सह अनुव्याख्यानं भूयः श्लोकः श्लोकत्वम् आगता। वाल्मीकि के हृदय में पूरा रामायण को दर्शन कर रहे थे। दर्शन करके वो जैसे जैसे जो जो चीज़ देख रहे हैं सब चीज़ बोलते जा रहे, बोलते जा रहे, बोलते जा रहे। अचानक उनका एक प्रकार का नींद खुल गया। नींद नहीं था, वो आवेश था, एक बिल्कुल टोटली ट्रेंस में थे, दिव्य समाधि में थे। तो बता अचानक उन्होंने पूछा, अरे मैंने क्या कहा, मुझे खुद को याद नहीं। तब भारद्वाज ऋषि उनके साथ में थे, उनके ही शिष्य थे। ने कहा वाल्मीकि को, मैंने सब कुछ सुन लिया है, आपने जो भी कहा है सब मैंने सुना है और सब याद कर लिया है। तो भारद्वाज ऋषि ने रामायण को रचना किया। वाल्मीकि कह रहे थे, वाल्मीकि ने जो भी कहा एक बार सुनने मात्र से भारद्वाज ऋषि सब याद कर लिए थे। भारद्वाज, भारद्वाज ऋषि ने पूरा रामायण को रचना किया। रचना करने के बाद व्या-, वाल्मीकि सोच रहे थे, इतना अद्भुत रामायण है, चौबीस हजार श्लोक पूरा रामायण, गायत्री मंत्र का ही एक एक्सप्लेनेशन है, वर्णन मात्र है। गायत्री के समान वेदों का अर्थ को प्रकाशित करने वाला रामायण अभी प्रकट हुआ। तो जैसे प्रकट हुए, वाल्मीकि विचार कर रहे थे, ये अद्भुत और सुंदर रामायण को मैं किसको सुनाऊं, किसको सुनाऊं, किसके द्वारा इस संसार में प्रचार कराऊं। उसी प्रकार जब विचार कर ही रहे थे, तब क्या हुआ, उनके पास रामचंद्र के दोनों पुत्र लव और कुश आए। आके सीधा वाल्मीकि को प्रणाम करते हैं। वाल्मीकि को जैसे प्रणाम किए, तब वाल्मीकि ने सोचा, वाह ये सुंदर दो पुत्र हैं, इन पुत्रों को मैं रामायण सिखाऊंगा। स तु मेधाविनौ दृष्ट्वा, स तु मेधाविनौ दृष्ट्वा, इसका अर्थ क्या है, इन दो लव कुशों को, इन दो पुत्रों को देख के याद आया, रे ये तो साधारण थोड़ी ना, ये राम के ही पुत्र हैं, राम के पुत्रों के द्वारा मैं रामायण का प्रचार कराऊंगा। ऐसा विचार करते हुए वाल्मीकि ने दो पुत्रों को देखा। सतो वेदाविनो दृष्ट्वा वेदेषु परिनिष्ठितौ, वेदेषु परिनिष्ठितौ, वेदों में उनकी परिनिष्ठा थी, बहुत सुंदर निष्ठा थी, सारे वेदों को उन्होंने, आ, सीख लिया था। आ, सतु वेदाविनो दृष्ट्वा वेदेषु परिनिष्ठितौ वेदोपब्रह्मणार्थाय तौ अग्रहायत प्रभुः। तब आग्रह करते हुए वाल्मीकि ने क्या किया, इन दोनों को, इन दोनों बच्चों को उन्होंने सिखाया। किस उद्देश्य सिखाया रामायण को?
वेदोपब्रह्मणार्थाय, वेदों का अर्थ को सारा जगत में प्रकाशित करने के लिए काव्यम रामायणम कृत्स्नम सीतायाः चरितं महत् पौलस्त्यवधम इति एतं चकार चरितं व्रतम। ये जो सुंदर रामायण है, जो सीतायाः चरितं महत्, सीता का चरित्र है, इसको इन बच्चों को सिखाया। सिखाने के बाद वाल्मीकि ने एक रिहर्सल किया, चलो इन बच्चों ने कैसे सीखा मैं सुनता हूँ, कैसे गा रहे सुनता हूँ। जब लव कुशों को एक रिहर्सल के रूप में एक ट्रायल लिया, चलो आप कैसे गाते हो हम सुनेंगे। तो वाल्मीकि ने अपने सारे शिष्यों को बुलाया, सारे ऋषि मुनि थे, बड़े बड़े ऋषि थे उनके शिष्यों में, और ये दो छोटे बच्चे, इन बच्चों के मुख से रामायण का गान हो रहा है। रामायण का प्रवचन नहीं होता है, रामायण का गान होता है। लेकिन फिर भी अभी हमको तो प्रवचन के रूप में बताना है, इसलिए लव कुशों ने रामायण को गाया तो सभी लोग एकदम मुग्ध हो गए। अन्य आश्रमों के ऋषि भी वाल्मीकि के आश्रम में आके लव कुशों के मुख से रामायण को श्रवण कर रहे हैं। लव कुशों को एक तार दिया गया था, उसको गाते गाते इतना सुंदर गा रहे थे। वाल्मीकि ने सोचा, अरे रे मैं तो रामायण का रचयिता रचयिता हूँ, लेकिन जब इनके मुख से जब रामायण सुन रहा हूँ कितना अद्भुत है देखिए। तब वाल्मीकि ने पूरा रिहर्सल होने के बाद कहा, लव कुश को भेजा, जाओ जाओ, अभी रामचंद्र एक बड़ा अश्वमेध यज्ञ कर रहे हैं, और वो कहाँ कहाँ कर रहे हैं? रामचंद्र का ये आखिरी अश्वमेध यज्ञ था, वो कर रहे हैं गौतमी तट पे, उधर कहाँ नैमिषारण्य में कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा पंडाल बना हुआ है, अश्वमेध यज्ञ का पंडाल बना हुआ है। इधर ये दोनों लव कुशों को भेजा गया था। वाल्मीकि ने भेजा, जाओ उधर नगर नगर में जाके गली गली में तुम गाना शुरू करो। और उधर चालू हुआ लव कुशों के द्वारा रामायण शुरू हुआ। सभी लोग इतने मुग्ध हो गए लव कुशों का रामायण सुनते सुनते। खबर पहुंचा भगवान रामचंद्र के पास, दो बच्चे हैं राम कथा को सुना रहे हैं, बड़ा अद्भुत तरीके से सुना रहे हैं। रामचंद्र की बड़ा सा पंडाल का आयोजन किया, इन दो बच्चों को बीच में खड़ा किया, एकदम स्टेडियम जैसा था, सभी लोग आवृत होकर देख रहे, भगवान रामचंद्र सिंहासन में बैठ के राम कथा, अपना ही कथा को श्रवण कर रहे हैं। लव कुशों ने इतना अद्भुत तरीके से रामायण को सुना रहे थे, सभी लोग मुग्ध हुए, इतना मुग्ध हुए कि उनको होश ही नहीं था। इधर रामचंद्र स्वयं इन दो बच्चों को अपनी ही कहानी सुनाते हुए देखते देखते आसक्त मन बभूवः, शनै ही धीरे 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 से क्या हुआ, वो खिसकते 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 बिल्कुल जहाँ लव कुश रामलीला को गा रहे थे उधर नीचे जाके ऐसे बैठ के सुनने लगे भगवान रामचंद्र। आसक्त मनाहा, रामचंद्र को भी राम कथा सुनने सुनने में, भगवान राम को भी राम कथा सुनने में आसक्ति है। ये राम कथा का महिमा है। राम को भी आकर्षित करने की क्षमता राम कथा में है। ये अद्भुत रामायण है। ये रामायण इतना अद्भुत है, इतना आ, सुंदर है, राम को भी आकर्षित करने वाला है। अभी रामायण में पहला कांड कौन सा है? बालकांड। बालकांड का नाम है बालकांड। क्यों? क्योंकि गुरु प्रदान कांड है, यज्ञ प्रदान कांड है। यज्ञ प्रदान कांड माना जाता है बालकांड को। क्यों माना जाता है यज्ञ प्रदान कांड? क्योंकि इसमें तीन यज्ञ प्राप्त होते हैं। एक भगवान रामचंद्र यज्ञ के द्वारा प्रकट हुए, पहला यज्ञ है। भगवान रामचंद्र प्रकट होके विश्वामित्र के द्वारा, विश्वामित्र भगवान रामचंद्र को लेके गए और भगवान रामचंद्र ने विश्वामित्र का यज्ञ की रक्षा की, ये दूसरा यज्ञ। और तीसरा यज्ञ क्या है? भगवान रामचंद्र ने यज्ञ में सीता को स्वीकार किया, इसलिए यज्ञ प्रदान कांड है। जियो तो किस प्रकार जियो? अपना जीवन को यज्ञ के साथ जियो। यज्ञ मतलब भगवान को अर्पण करते हुए, समर्पण करते हुए जियो। हमारे वस्तु, हमारा प्राण, हमारा जीवन, हमारा प्रीति, सब कुछ भगवान को अर्पण करते हुए जियो। यज्ञ कांड है। अब उसके बाद दूसरा कांड आता है, उसका नाम है अयोध्या कांड। धर्म प्रधान कांड है। धर्म क्या है, दूसरों के साथ वैसे व्यवहार करना है, इन सब का वर्णन आपको प्राप्त होता है इसमें दूसरा कांड अयोध्या कांड में। अयोध्या कांड धर्म प्रधान कांड है। भगवान रामचंद्र ने पिता धर्म, भाइयों के साथ कैसे धर्म, पत्नी के साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए, धर्म क्या होता है, दूसरों के साथ कैसे व्यवहार करना है, हर चीज आपको प्राप्त होता है अयोध्या कांड में। अयोध्या कांड के बाद अगला कांड आता है अरण्य कांड। अरण्य कांड में भगवान रामचंद्र एक असुर को वध करते हैं, एक साधु से मुलाकात होता है। इस असुर को वध करते हैं, साधु से मुलाकात होता है। साधुओं की रक्षा किया और साधुओं का संग प्रदान किया। ये पूरा जीवन है। असलियत में देखा जाए वास्तविकता में मनुष्य जीवन अरण्य जीवन ही है। अरण्य में ही रहना है। अरण्य में रहना का अर्थ क्या है? साधु संग करना है। और जीवन अरण्य में रहने के लिए बना हुआ है। आप कैसे कह सकते हैं इस बात को? जन्म होता है, ब्रह्मचारी जीवन है। ब्रह्मचारी जीवन क्या है? भिक्षु का जीवन है। अरण्यवास है, गुरुकुल में पढ़ना है। उसके बाद गृहस्थ है, कुछ समय के लिए वो गृहस्थ की जीवन में रहता है, शहर में रहता है। बाद में वानप्रस्थ और सन्यासी, ये तीनों तो अरण्य कांड जो है साधु संग, ज्ञान को प्राप्त करना, करने का कांड है। इसलिए अरण्य कांड को ज्ञान कांड या साधु संग के प्रधान, साधु संग, साधु प्रधान कांड, साधु संग प्रधान कांड कहा गया है। और इसके बाद तीसरा कांड है किष्किंधा कांड। किष्किंधा कांड में गुरु प्रधान है। हनुमान जी मिलाते हैं रामचंद्र को, किससे मिलाते हैं? सुग्रीव से मिलाते हैं। हनुमान प्रकट होते हैं एकदम बिल्कुल ठीक रामायण के बीच में, बीचों बीच में हनुमान जी का प्राकट्य हुआ। पहला कांड बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड में नहीं। किष्किंधा कांड के बाद आपको सुंदरा कांड, सुंदरा कांड में युद्ध कांड, यानी किष्किंधा कांड की शुरुआत में रामचंद्र का मुलाकात हनुमान जी से होता है। हनुमान कौन है? हनुमान गुरु है। क्या करते हैं? भगवान को जीव से मिलाते हैं। जैसे विश्वामित्र ने भी भगवान को सीता, सीता जी से मिलाया, जीव से मिलाया, वैसे सीता तो भगवान की शक्ति है, लेकिन फिर भी एक रोल कर रही है सीता, एक जीव का रोल कर रही है। ये सीता का स्थिति है। और रामायण में हमको प्रमुख रूप में दो गुरु प्राप्त होते हैं, एक विश्वामित्र जिसने राम को सीता से मिलाया, और एक गुरु है हनुमान जी जो भगवान रामचंद्र को वापस सीता से मिलाया, वो सुंदरकांड में। सुंदराकांड, सुंदराकांड को सुंदराकांड क्यों कहा जाता है? गुरु का एक नाम है सुंदर। बालकांड को बालकांड क्यों जा, कहा जाता है? क्योंकि गुरु का स्वभाव है एक बालक जैसा। एक बालक का क्या स्वभाव रहता है? कभी भी अपने आप को बड़ा नहीं मानता बालक, कितना भी अमीर परिवार का क्यों ना हो, केवल उनके मन में एक ही बात रहता है, मैं खेलूं। छोटा सा निम्न परिवार का बच्चा भी आता तो उसके खेल लेता है। और ये बच्चा जो है कोई चिंता नहीं रहता उनके मन में, उनके मन में ऐसा कोई चिंता नहीं रहता। बड़े लोगों के मन में बहुत सारी चिंताएं रहती हैं, लेकिन छोटे बच्चों को कोई चिंता नहीं रहता। कितना भी समस्या क्यों ना हो, घर में आराम से रहते हैं। ये दुनिया में कितने भी समस्या क्यों ना हो, जीवन में कितना भी समस्या क्यों ना हो, गुरु एकदम निश्चिंत रहते हैं, क्योंकि उनको पूरा भरोसा है भगवान मुझे रक्षा करेंगे। इसके वजह से बालकांड विश्वामित्र गुरु के रूप में है। बालकांड को बालकांड भगवान रामचंद्र की बाल लीलाओं की वजह से नहीं, बल्कि विश्वामित्र के वजह से बालकांड का नाम बालकांड पड़ा, क्योंकि विश्वामित्र गुरु है। सुंदराकांड भी गुरु प्रधान कांड है, जहाँ एक जीव सीता एक जीव का रोल कर रही है, भगवान के विरह में बहुत दुख अनुभव कर रही है, आजू बाजू में राक्षस है और उधर भगवान का संदेश देते हैं, संदेश दे के विश्वास दिलाते इस जीव को, मैं भगवान को लेके आऊंगा। ये कार्य करने वाले कौन हैं? वो है हनुमान जी। इसलिए सुंदराकांड को भी गुरु प्रधान कांड कहा गया है। युद्ध कांड तो अंततः हमारे हृदय में सारे अनर्थों को नाश करने का कांड है, जहाँ रावण को वध करना, यानी रावण मतलब हमारा मन को वध करके भगवान किस प्रकार जीव को अपना लेते हैं, ये भी एक प्रकार का महायज्ञ कांड है, युद्ध कांड। ये रामायण का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।